ओम स्रीयने साइडमा दोस्तों आप सभी का एक और नहीं तादा वीडियो में बहुत-बहुत स्वागत करते हैं आज के वीडियो में सरासी वाले जातकों के लिए बहुत इंपोर्टन बहुत इंखास और बहुत ही महत्पुन होने वाला है क्योंकि 36 करोण देवी देविताओ बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत- इस वीडियो के अंदर दख बने रहें इस वीडियो का कोई सब पाड अगर आपको अच्छा लगत वीडियो को लाइक करें माता रानी के सच्चे बगद कवने बॉक्स में जै माता दे अवस्य लिखें तो मत्रों मेश रासी वाले जातकों का पारी वालिक जीवन व्यवसाइ रहने वाले जै अगर वाले बारवे भाव में गोचर, चंद्रदेव का हो रहा है इनसे आपके मांचिक तनाव को यह बढ़ा सकता है मांचिक तनाव आपका वड़ सकता है प्रन्तु आप अपने वेहिवारिक सोभाव के कारण सवे चुनोतियों को पार पाने में चफलता पुरुवग कामियाव रहेंगे वैपार के शित्र में आपका नवास्य खर्चों हो सकता हैं तथा हानी होने की आसंका भी बन रही हैं ऐसे में थोड़ा सधैर आपको जरूर रखने होंगे कारियों में आपको विशेश ध्यान देरे की जुरत रहेंगी पारिवारिक सदस्यों के सहयोग में भी आपको बढ़ोतरी देखी जा सकती हैं तथा बारवे भाव में गोचर कर रहें चंदर देव का आपके जीवन में पारिवारिक रिष्टों को मजबूत कर सकता हैं हैरे के साथ आपको काम्यावी भी प्राप्त होने वाली हैं, आपके प्रेम समंदों में आज सुक्सानती बनी रह सकते हैं, भूमें भवन तथा परियतन से जुड़े कार्यों को आसानी से कर सकते हैं, और आर्थिक चिंताओं से भी आपको छुटकारा प्राप्त होंगी, आपके लिए अत्यनत ही सुब बना हुआ है, सो भागय में वर्दी होंगी, समस्याएं भी आपके दूर होंगी, योजनाबत तरीके से किये गए कारे में आपको उत्तम सफलता की फ्राप्ती होंगी, समाजिक चेतर का विकास हो सकता है, नएक कार्यों के रूप रेका बना स हो सकते हैं, आपके यतक मेहनत सुकत परिणाम लेकर आएंगी, आपके समाजिक चेतर में विस्तार होगा, उपहार और समान का लाव भी आपको फ्राप्त होंगे, परिवार में किसी नए सदस्य के आने से आप कमन भी हरसी तरह सकते हैं, पिता के मार्ग दरसन से आपको ला अपने वाली पर सहियम अवस्य रखें, तथा भायों का सहियोग भी आपको अवस्य प्राप्त होंगे, भविस्ति की योजनाओं पर चर्चा कर सकते हैं, और आपके जीवन में भी आपको सफलता हासिल हो सकते हैं, आपके सोंचने, समझने और अपने एक्चा सकती में बढ और सिंगार से समंदेत वैवसाईयों को लाब हो सकते हैं, आर्थिक इस्तितियों में भी आपके उत्तम रहेंगी, रुके विधन की प्राप्ति भी आसानी से आप कर सकते हैं, तथा आपके किस्मत में भी बड़ा चमतकार होने वाला है, अत्यदिक भाग दोड़ के कारण दैनिक दिंचरिया भी आपका अववस्तित हो सकता है, आप थोड़े प्रिसान हो सकते हैं, ऐसे समय में आपको खान पान का ध्यान जरूर रखने होंगे, आप अपने खान पान पर ध्यान अवस्तित रखने का प्रियास करें, सुवे देव को जल में रोली मिला कर अर्पित करें, तथा हनुमान चलिशा का तीन बार पार्ट आपके सभी कार्व में सहायक सिद्ध होंगे, मित्रों मेश रासी के जातकों को बताना चाहेंगे, कि अगर आपके जीवर में, वैपार, वैवसाय, करियर लव लाइप में, अगर आपको किसी प्रकार की मुसिबतें, तकल मातालक्ष्मी का सुरूप, आपने जो भी अपने घर में विराज मान कर रखे हैं, मातालक्ष्मी के किसी भी सुरूप के सामने, आपको जाकर, मातालक्ष्मी के सामने, आपको आपके जीवर में, जो भी कमिया हैं, जो भी आपके तकलिफे हैं, जो भी आपके समस्चाएं ह वो भी मातालक्षमी के साथ जरूर सेयर करें। ऐसा करने से आपके जीवन में आपको खुशियों के प्राप्ति होंगे और आपको बिपिशेश रूप से जो भी आप पाना चाहते हैं वो भी आप आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। आपके हर शेतर में आपके मदद कर सकते हैं, आपका सहीयोग कर सकते हैं। और सहाता भी आपको फ्राप्त होंगे। नए विचारों तथा योजनाओं के साथ आप अपने कारिसेयली में बदलाव कर सकते हैं। आपके द्वारा लिया गया निरने भी मुत्तम सिद्ध होंगे। शातर भी नए वैवसाइक और अच्छे अविशकता के अनुसार अपने कोसल का चुनाव कर सकते हैं। जीवन साथे आपके सभे परियतनों को आपका पुर्ण सहयोग दे सकते हैं। संतान के भविस्ते के प्रते आप थोड़े से चिंतित रह सकते हैं। संतान के दायत्व के पूर्ती करना आपके लियावस सकोंगे। परिवार के स्तितियां भी आपके पक्ष में बने रहेंगे। और परिवार के लोग भी आपका सहयोग कर सकते हैं। प्रेम जीवन में अपेक्चा से अधिग आपको जीवन में निराशा भी सामना करना पड़ सकता हैं, ऐसे समय में धहरता हैं, आपके जमापूंजी ही आपके लिस्षुब रहेगा, आपको लाब भे अवस्य प्राप्त होंगे, लाब की स्थितियां भे आपके उत्तम आपका स्वास्त भी पहले से काफे बहतर बना रहेगा, मत्रों आप किसी नए वाहन, नए घर या नए प्रूपर्टी की खरिदारी कर सकते हैं, जो के मेसरासी के सपनों को साकार कर सकता हैं, तथा आपके द्यानिक दिंचरिया में आपका प्रिवर्तन कर सकता हैं, आपको प्राप्ति अवस्त होंगी, मत्रों अगर आप अपने जीवन में कौफी जादा परिशान हैं और अपने कारिशेतर को लेकर कौफी जादा चिंतित हैं, वैसे में आपके परिशानियों का समधान भी आसानी से हो सकता हैं, और आपको कारिशेतर में भी उचित प्रणामों क प्राप्ती अवस्ट होंगे आपके सूचने, समझने और आपके इच्छा सक्ती में बढ़ोतरी करने के विशे समोके भी आपको फ्राप्त हो सकते हैं यह समय आपके जीवन में आपको सकरात्मों को रुच्छा बनाने के लिए आपका काफी सहीयोग कर सकता है ऐसे समय काफी योग आप अपने जीवन को करने के लिए जीवन को बहतर बनाने के लिए अवस्ट करें आपका दिन बहतर बनें इसके लिए कमेंट बॉक्स में जैमा आता दे अवस्ट लिखें आपका दिन सब हो मंगलकारी हो जैमा विंदु वासने